Jayant mahapatra जो है वो hindi के बड़े ही जाने माने और रिस्पेक्टफुल ऑथर है, पोएट है। वैसे मेनली ये अपनी पोएम्स के लिए जाने जाते हैं, लेकिन Short story भी उसने लिखी है और फेमस भी हुई है। उनको कई सारे पुरस्कार जैसे कि दिल्ली साहित्य एकेडमी का पुरस्कार भी मिल चुका है। thetrunkofganesha यानी गणेश जी की सूंड। Jayant mahapatra ने लिखी हुई ये एक Short story है जिसकी शुरुआत होती है गोविंदा महाराणा नाम के एक Indian idol maker. Idol maker यानी मिट्टी की मूर्तियाँ बनाने वाला। तो गोविंदा महाराणा एक आइडल मेकर है और इसके वर्णन से स्टोरी की शुरुआत होती है कुछ यूँ कि गोविंदा एक मूर्ति बनाने वाला है और उसने ये स्किल अपने पिताजी से सीखी है और उसके पिताजी ने अपने पिताजी से, इन शॉर्ट एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन तक चली आ रही है ये कला है। वैसे तो इसके तीन बच्चे हैं, जिसमें से पहला है जो बड़ा वाला है वो फिशिंग करता है, दूसरा मिल में काम करता है और तीसरा जो है रांजू जिसका नाम है, वो रांजू अपने पिताजी का बिजनेस बखूबी संभाल रहा है, यानी वो भी गोविंदा की तरह एक आइडल मेकर है। अब एक दिन गणेश जी की मूर्ति बनाने का ऑर्डर आता है और वो गोविंदा एकदम खुशी से बनाता है। दूसरे दिन जब वो जागता है तो देखा कि मूर्ति की ट्रंक यानी सूंड तो टूटी हुई है। जब उसने रात को मूर्ति रखी थी रूम में और रूम बंद किया था, लॉक किया था, तब तक कुछ नहीं था, और जब जागा तो उसने क्या देखा कि सूंड टूटी हुई है। तो सोचता है कि ये खिड़की ज़रा खुली रह गई थी तो हवा तेज़ हुई होगी और सूंड टूट गई होगी, कोई चिंता की बात है नहीं। अब दूसरे दिन जब जाग कर देखता है तो फिर से सूंड टूटी हुई पाता है। तीसरे दिन सुबह जब इसकी वाइफ सुलोचना चाय लेकर आती है तब गोविंदा इतने गहरे ख्यालों में होता है कि कब नीचे गिर जाता है। इसलिए उसकी वाइफ ये सब चिंता का कारण पूछती है कि आखिर हुआ क्या है जो इतने ख्यालों में डूबे हुए हो। और गोविंदा बताता है कि सब कुछ मूर्ति के बारे में। पहले तो मुझे लगता था, वो कहता है कि पहले तो मुझे लगता था कि तेज़ हवा के कारण ये सब हुआ होगा, लेकिन कल रात तो हवा भी तेज़ नहीं थी, ना ही खिड़की खुली हुई थी। तो सुलोचना उसे ज़्यादा टेंशन ना लेने को कहती है कि ऐसा होता है, ये सब कोइंसिडेंस है, इसमें कोई टेंशन की बात है नहीं। लेकिन फिर भी गोविंदा का मन नहीं मान रहा था। गोविंदा इतना अंधश्रद्धा में था, उसे लगता था कि शायद वो इस मूर्ति को 250 रुपीज़ में बेचता है तो मिडिल क्लास वाले को महँगी पड़ती होगी ये मूर्ति, और वो डायरेक्टली तो मुझे कहने आएँगे नहीं, वो अंदर से मुझे हाय दे रहे होंगे, बद्दुआ दे रहे होंगे, इसलिए ये सब हुआ है, मूर्ति की जो सूंड है वो टूट गई है। फिर दूसरा वहम उसे ये होता है कि शायद गणेश जी की मूर्ति मैंने मोटी बनाई है तो गणेश जी को अपनी मूर्ति स्लिम पसंद होगी, कोई उसे मोटा रिप्रेजेंट करे वो उसे पसंद नहीं होगा, इसलिए उसकी सूंड गिरा दी। गाइस देखिए वो कितना कॉमिक वे में सोच रहा है, हालांकि उसे ये कॉमिक नहीं लगा है, ये सोच जो हमें कॉमिक लग रही है उसे वो नहीं लग रही है, वो सीरियसली लेता है ये मैटर को। तीसरा वहम कि उसे लगता है कि अपने पिताजी जैसी मूर्ति जो सुंदर बनाते थे अपने पिताजी, वैसे मूर्ति वो खुद नहीं बना पाता है, इसलिए गणेश जी नाराज़ हुए होंगे। अब ख्यालों में डूबे हुए अपने पिता को जब छोटा बेटा यानी रांझू देखता है तो टेंशन का कारण जानकर फिर से वह मिट्टी से जो सुन टूट गई थी वो मिट्टी से बनाकर जोड़ देता है और कहता है कि पिताजी एक्चुअली में आपने ये जो मूर्ति बनाई है उसमें शरीर और सूंड दोनों का बैलेंस ही नहीं है, यानी शरीर में जितनी मिट्टी लगाई है उस हिसाब से आपको जितनी मिट्टी सूंड में लगानी चाहिए उससे ज़्यादा आपने सूंड में लगा दी है, वजन के कारण वो नीचे गिर गई है, कुछ नहीं था इसमें, आप खामखा टेंशन रह रहे थे। अब ये बात पर गोविंदा को यकीन नहीं आता, कुछ भी कहो मैं नहीं मानता, ऐसा कह देता है अपने बेटे को और कहता है कि बेटा आज पूरी रात हम इसी रूम में एक कॉर्नर में छुपेंगे, अब ऐसे कॉर्नर में छुपेंगे कि किसी को दिखाई नहीं देगा और देखेंगे कि आखिर ये सब कर कौन रहा है, आखिर ये मूर्ति की सुन तोड़ कौन रहा है। देर रात हो गई है, अब वेट करते करते बेचारे रांझू को तो नींद भी आ गई, सो गया। लेकिन गोविंदा को खिड़की में से कुछ आवाज़ आती है, चौकन्ना हो जाता है एकदम से कि कौन है कौन है। उसका दिल है वो तेज़ी से धड़कने लगता है। उसने ध्यान से देखा तो एक बिल्ली आई, खिड़की में से बिल्ली आई, सूंड पर बैठी और सूंड को गिरा दिया और गोविंदा के शक का हो गया समाधान। गाइस अब आप सोचिए, आपको सवाल हुआ कि नहीं कि आखिर हमारे सिलेबस में ऐसी मामूली स्टोरी ऐड करने की वजह क्या रही होगी। एक्चुअली में स्टोरी के माध्यम से Jayant mahapatra इंडियन सोसाइटी को कह रही है कि ये सब अंधश्रद्धाएं छोड़ो, सुपरस्टिशंस छोड़ो।